आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही टेस्टी vrat recipe और साथ में एक डिलीशियस चटनी भी हम बनाने वाले हैं। आज हम बनाएंगे कच्चे आलू के बहुत ही क्रिस्पी करारे व्रत वाले पकौड़े और साथ में बनाएंगे टेस्टी चटनी। तो सबसे पहले पकौड़े बनाने के लिए हमें चाहिए आलू। तो ये मैंने कच्चे आलू लिए हैं और आलू को पहले अच्छी तरीके से आपको धो लेना है और उसके बाद ये जो आलू हैं इन्हें छील लेना है, इनका छिलका आपको निकाल देना है। तो दोनों आलू को आप छील कर तैयार कर लें। तो ये मैंने आलू छील लिए हैं और अब आपको ये जो आलू हैं इन्हें घिसना है। तो ये मैंने मीडियम साइज़ वाला ग्रेटर लिया है और इससे मैं इस तरह इनके लच्छे बना रही हूँ। तो दोनों ही कच्चे आलू के मैं ये लच्छे बना लूँगी। ये देखिए आलू के लच्छे हमने तैयार कर लिए हैं। अब आपको क्या करना है, ये जो आलू हैं इन्हें अच्छी तरीके से वॉश कर लेना है ताकि से इसमें जो भी स्टार्च है वो निकल जाए। तो ये देखिए जो आलू के लच्छे थे मैंने उन्हें एक बोल में डाल दिया और मैं इसमें पानी डालकर इन्हें अच्छी तरीके से धो लूँगी।
पानी काफ़ी क्लाउडी हो चुका है तो इसे हम फेंक देंगे और दो तीन बार अच्छी तरीके से इन आलूओं को धो लेंगे। और धोने के बाद इन्हें आपको अच्छी तरह निचोड़ लेना है। तो ये जो आलू के लच्छे हैं मैंने इन्हें अच्छी तरह निचोड़ लिया है और इन्हें एक बोल में डाल दिया है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ हरा धनिया और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। अब इसमें जा रहा है एक चम्मच व्रत वाला सेंधा नमक। ये हमने नमक डाल दिया और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। और ये देखिए मैंने लिया है ये राजगिरी का आटा, ये व्रत में खाया जाता है, मैं इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसकी जगह चावल का आटा ले सकते हैं या फिर आप साबूदाने का आटा भी ले सकते हैं। लेकिन ये जो होता है ना राजगिरी का आटा, इससे जो पकौड़े बनते हैं बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। तो यहाँ पर चार चम्मच भर के मैं इसमें राजगिरी का आटा डाल रही हूँ। देखिए अगर आप व्रत में हरी मिर्च या हरा धनिया खाना पसंद नहीं करते हैं तो स्किप कर सकते हैं, इनके बिना भी ये नाश्ता तैयार कर सकते हैं। अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लें, इसमें आपको पानी बिल्कुल नहीं डालना है। आलूओं में जो मॉइस्चर है उसी से ये तैयार हो जाएगा। तो सारी चीज़ें हमने अच्छी तरह मिक्स कर ली हैं और अब इस पकौड़े के टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ नींबू का रस। तो दो चम्मच के करीब नींबू का रस डाल दें और अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लें। अब ये पकौड़े बनाने के लिए पूरी तरीके से तैयार हो चुका है, लेकिन पकौड़े बनाने से पहले एक टेस्टी चटनी बना लेते हैं जो पकौड़े के स्वाद को और भी ज़्यादा बढ़ा देगी। तो चटनी बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा हरा धनिया लिया है, दो हरी मिर्च ली है और टू टेबल स्पून मूंगफली ली है और ये मैंने लिए हैं करी पत्ते। इनमें से कोई भी चीज़ जो आप व्रत में खाना पसंद नहीं करते उसे स्किप कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने ये मिक्सी के जार में कड़ी पत्ते डाल दिए हैं और धनिया को इस तरीके से कट करके डाल दिया है।
और अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये हरी मिर्च। मैं यहाँ दो हरी मिर्च डाल रही हूँ। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो हरी मिर्च तीन या चार भी डाल सकते हैं। ये मैंने इसमें डाल दी है मूंगफली। मूंगफली डालने से चटनी बहुत ही टेस्टी बनती है और इसमें अच्छी थिकनेस आ जाती है। आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाला है और आधा चम्मच सेंधा नमक डाला है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच दही। दही डालने से चटनी का कलर बहुत अच्छा आएगा और चटनी का टेस्ट बढ़ जाएगा। मैंने हल्का खट्टा दही इस्तेमाल किया है जिससे चटनी टेस्टी बने। अब मैं इस चटनी में पानी नहीं डाल रही, मैं इसमें एक आइस क्यूब डाल रही हूँ। बस जार का ढक्कन बंद कर देंगे और चटनी को पीस कर तैयार कर लेंगे। अगर आपका दही खट्टा नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाल दें ताकि इसे थोड़ी सी खट्टी हो जाए चटनी और चटनी टेस्टी लगे। ये देखिए, चटनी हमने पीस कर तैयार कर ली है। बहुत ही गाढ़ी और बहुत ही बढ़िया चटनी बनी है। कलर देखिए कितना शानदार आया। अब चटनी को हम अलग रख देते हैं और पकौड़े फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर ऑयल हमने गर्म कर लिया है, ऑयल अच्छा गर्म हो चुका है और इस तरीके से हम इसमें ये छोटे छोटे पकौड़े बनाकर डाल रहे हैं। पकौड़े का साइज़ आप अपने अनुसार थोड़ा छोटा बड़ा कर सकते हैं। अब ये जो पकौड़े हैं इन्हें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। तो अच्छा डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक हम इन्हें फ्राई करेंगे। लगभग एक डेढ़ मिनट तक एक तरफ से सिकने दें और उसके बाद सभी पकौड़ों को आप पलट दें। पकौड़े नीचे से हल्के हल्के सिक चुके हैं, इनका कलर हल्का सा चेंज हो गया है। अब मैंने सारे पकौड़े पलट दिए हैं और इन्हें दूसरी तरफ से भी सिकने दें। और अब ये जो पकौड़े हैं इन्हें अलट पलट कर बहुत ही अच्छा डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक आप फ्राई करें। कलर देखिए कितना शानदार आ रहा है। ये जो राजगिरी का आटा है इससे जब हम पकौड़े बनाते हैं तो पकौड़े बहुत ही टेस्टी बनते हैं और साथ में बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। तो अब ये पकौड़े लगभग तैयार हो चुके हैं। ये देखिए बहुत ही शानदार से फ्राई हो गए हैं। तो बस अब देर किस बात की है, निकाल लेते हैं इन्हें और दूसरा बैच भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे।
बिना किसी झंझट के बहुत ही क्रिस्पी करारे पकौड़े ये आसानी से बनके तैयार हो जाते हैं। अब ये जो पकौड़े हैं इन्हें गर्मा गर्म सर्व करें। तो यहाँ पर ये टेस्टी चटनी के साथ मैंने पकौड़े सर्व कर लिए हैं और अब आपको मैं ये पकौड़े तोड़ के भी दिखाऊंगी कि पकौड़े कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। अगर आप एक बार व्रत में ये पकौड़े बना लेंगे ना तो सच मानिए हमेशा यही पकौड़े आप खाना पसंद करेंगे, है ना। बहुत ही क्रिस्पी। अगर आपको ये क्रिस्पी टेस्टी पकौड़े और टेस्टी चटनी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।